गाइस मैं हूं शीतू और स्वागत है आपका Sheetu-fashion and beauty पे, जहां पर मैं लेकर आती हूं आपके लिए latest fashion videos and styling ideas जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आते हैं। सो गाइस, आज का जो वीडियो है वो है कम हाइट वाली लड़कियों को किस तरीके से अपने लहंगे को चूज़ करना है। अगर आपकी शादी हो रही है या फिर आप किसी और की शादी अटेंड करने वाले हैं तो ऐसे में जो भी आपका ड्रेस है, जो भी वेडिंग लहंगा आपका है, उसे आपको किस तरीके से चूज़ करना है ताकि आपकी हाइट जो है और ज़्यादा कम ना लगे, उससे थोड़ी सी ज़्यादा लगे। सो, जो भी आपकी एक्चुअल हाइट है उसे आप कम या ज़्यादा नहीं कर सकते हैं, लेकिन अपने स्टाइलिंग के थ्रू उसे कम या ज़्यादा दिखा सकते हैं। सो, uh, कुछ ऐसा इल्यूजन्स क्रिएट होते हैं जिसकी वजह से uh, आपकी जो एक्चुअल हाइट है उससे आप थोड़े से ज़्यादा दिखते हैं। ऐसे ही होता है तब जब आप अपनी हाइट अगर आपकी ज़्यादा है और उसे आप कम दिखाना चाहते हैं तो वहाँ पे भी कुछ स्टाइलिंग टिप्स ऐसे हैं जिसकी जिसको अगर आप फॉलो करते हैं तो आपकी हाइट थोड़ा सी कम दिखती है। तो जो कि आपकी एक्चुअल हाइट है, कुछ अगर आप ड्रेसेस के साथ आ, आ, कुछ गलतियां करते हैं जिसकी वजह से आपकी जो एक्चुअल हाइट है उससे भी आप बहुत कम दिखने लगते हैं, बहुत छोटे दिखने लगते हैं, तो ऐसे में ज़रूरी है उन टिप्स को फॉलो करने के लिए जहां पर आपकी हाइट उन टिप्स को फॉलो करने के बाद थोड़ा सी लंबी दिखे। तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको वो सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी एंड आपकी हाइट कभी भी कम नहीं दिखेगी। जो भी आप ड्रेस पहनेंगे उसमें आप परफेक्ट फिट आएंगे, परफेक्ट दिखेंगे एंड आपकी हाइट जो एक्चुअल हाइट है उससे आप थोड़े से लंबे दिखेंगे। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, ये आपके लिए बहुत काम का है। अगर आपकी शादी हो रही है और आप वेडिंग लहंगा चूज़ कर रहे हैं या फिर किसी की भी शादी के लिए आप लहंगा चूज़ कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत काम का है। तो इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। एंड ये है वीडियो का पार्ट वन जिसमें हमने लहंगे के बारे में बताया है। इसका पार्ट टू होगा जब हम वेडिंग लहंगे के लिए ज्वेलरीज के बारे में बात करेंगे। तो दोनों वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो दोनों वीडियोस को आप ज़रूर देखिएगा। फिलहाल बात करते हैं इस वीडियो की। तो इस वीडियो में हमने वेडिंग लहंगे के बारे में बताया है या फिर उस ड्रेस के बारे में जो कि आप किसी की भी शादी में पहनने वाले हैं, तो उसको चूज़ करते समय किस तरीके का आपको ध्यान रखना है एंड स्टाइलिंग के टाइम पर भी आपको छोटी छोटी बातें ध्यान रखनी है जिससे कि आपकी एक्चुअल हाइट जो है वो दबे नहीं बल्कि आपकी हाइट इंक्रीज़ होकर दिखे। सो गाइस, चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही नीचे दिए बेल का आइकन को जरूर ऑन कर लीजिएगा ताकि इसी तरह के और वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और वो वीडियो आप सबसे पहले देख पाएँ। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे फर्स्ट, जब भी आप कोई ड्रेस चूज़ करते हैं, लहंगा जब आप अपने लिए लेते हैं तो उसे आप एक ही कलर में रखिए। टू कलर्स में अगर लहंगे होते हैं या टू या थ्री कलर्स में, जैसे आजकल लहंगे काफ़ी ट्रेंड में है, बट उसकी बजाय अगर आप एक कलर लेते हैं, सिंगल कलर का लहंगा लेते हैं तो वो ज़्यादा आपके लिए इफेक्टिव होगा क्योंकि आपकी हाइट थोड़ा सी कम है। मोनोक्रोम पैटर्न वाले जो लहंगे होते हैं, लाइक आपका ब्लाउज़, लहंगे के स्कर्ट एंड दुपट्टा एक ही कलर में होने चाहिए। देखने वालों की आंखों में आप एक ही फ्रेम में दिखाई देते हो और आपकी हाइट एक्चुअल हाइट से थोड़ा सी लंबी दिखती है। अगर आप दो कलर में इसे डिवाइड कर देंगे, लाइक आपका ब्लाउज़ दूसरे कलर का है और लहंगे की स्कर्ट दूसरे कलर की है, तो आपका जो एक्चुअल आपकी जो हाइट है वो टू पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगी। इसकी बजाय अगर आप सिंगल कलर पहनेंगे तो एक ऐसा फ्रेम तैयार होगा, यानी कि आप एक ही फ्रेम में दिखाई देंगे, जिससे आपकी हाइट जो है थोड़ा सी लंबी दिखेगी। तो जब भी आप अपने लिए लहंगा चूज़ करें तो उसे सिंगल कलर में लेने की कोशिश करें। अगर आप टू कलर्स में लेना भी चाहते हैं तो इस तरीके के कलर कॉम्बिनेशन चूज़ करें जो कि लगभग सिमिलर हों, बहुत ज़्यादा डिफरेंस उनमें ना हो, इस तरीके के कलर आप चूज़ करें। Now second, जो भी आपका ब्लाउज़ या क्रॉप टॉप होगा या जो भी आपने अपर पोर्शन में पहना हुआ है उसे आपको थोड़ा शॉर्ट रखना है, बहुत डीप नीचे तक मत रखिए। बिल्कुल आपका जो नीचे का पोर्शन है लहंगे की स्कर्ट से लेके ऊपर तक का जो ब्लाउज़ तक का हिस्सा है वहाँ पर अगर पूरा ढक जाएगा तो थोड़ा सा दिखना भी ज़रूरी है, इसलिए आपको वहाँ पे क्या करना है, थोड़ा सा उसको कम में रखना है ताकि बीच में थोड़ा सा गैप भी दिखे। स्लीव्स को अगर हम बात करें तो स्लीव्स या तो आप फुल स्लीव्स रख सकते हैं, और अगर हम ब्राइड की बात करें, अगर आप दुल्हन हैं तो फुल स्लीव्स अगर आप रखते हैं तो आपकी जो बैंगल्स हैं या मेहंदी है वो सारी ढक जाती हैं। तो ऐसे में आपको हाफ एंड हाफ जो स्लीव्स होती हैं वो बिल्कुल नहीं रखनी है। या तो आप स्लीवलेस रखिए या बहुत शॉर्ट स्लीव्स रखिए, या तो आप बिल्कुल फुल स्लीव्स रखिए। लहंगे का जो ब्लाउज़ होगा उसमें स्लीव्स का यही एक मैटर है। अगर आप फुल स्लीव्स रखते हैं तो एकदम प्लेन रखना पड़ता है आपको, और प्लेन जो है वो ब्राइड के ऊपर अच्छी नहीं लगेगी, उसमें थोड़ा सा एम्ब्रॉयडरी होना ज़रूरी होता है। तो ऐसे में ज़रूरी है कि आप फुल स्लीव मत रखिए, शॉर्ट स्लीव रखिए। और अगर आप ब्राइड नहीं हैं तो आप फुल स्लीव्स अगर आपको पसंद है तो वो आप रख सकते हैं। ऐसे में आपके जो हाथ है वो लॉन्ग दिखेंगे और आप थोड़ा से जो इल्यूजन्स हम क्रिएट करना चाह रहे हैं आपके ड्रेसिंग स्टाइल में वो क्रिएट होगा। अब हम बात करते हैं आपके नेक डिज़ाइन की। तो नेक डिज़ाइन आपको एकदम डीप नेक आप रख सकते हैं, वो आपके ऊपर बहुत अच्छा लगेगा। या फिर इस तरीके के जो वी नेक वाले ड्रेसेस होते हैं, वी नेक वाले जो ब्लाउज़ होते हैं, इस तरीके से वी नेक आप रख सकते हैं। बहुत ज़्यादा डिटेलिंग आप अपने ब्लाउज़ में मत करवाइए। बोट नेक आपको पूरी तरीके से अवॉइड करना है, हाई नेक पूरी तरीके से अवॉइड करना है। वैसे ही आपकी गर्दन थोड़ा सी छोटी होगी और ऊपर से अगर आप उसने उसमें बोट नेक या फिर पूरा सा आपने बंद कर लिया गले को तो और भी अजीब लगेगा और आप थोड़ा सी हाइट जो है दब जाएगी। तो ऐसे में वी नेक या डीप नेक आपके लिए बेस्ट होगा। बात करेंगे लहंगे की, तो लहंगा जो आपको पहनना है वो थोड़ा सा मिड वेस्ट पहनना है, यानी कि आपका जो लोअर पॉइंट है उससे थोड़ा सा ऊपर पहनना है ताकि आपका जो नीचे से लेकर ऊपर तक का लोअर पार्ट है वो एकदम ही एक लेंथ में लंबा दिखाई दे। अगर आप बिल्कुल कमर के बहुत नीचे से लहंगा पहन लेंगी तो वो जो आपकी बीच का पोर्शन है वो तो खाली रहेगा ही, इसके साथ ही आपका जो लहंगे का लेंथ है वो कम दिखाई देगी। थोड़ा सा ऊपर से पहनिए, इससे आपका जो लहंगे की लेंथ है वो थोड़ा सी ज़्यादा दिखेगी। सब हम बात करेंगे लहंगे की डिज़ाइनिंग की, मतलब लहंगा जो आपको लेना है ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे ज़रूर ध्यान से सुनिए। लहंगे की डिज़ाइनिंग कैसी होनी चाहिए? अगर आपकी हाइट थोड़ा सी कम है तो लहंगे की डिज़ाइनिंग पर आपको पूरा ध्यान देना है किस तरीके की लहंगे की डिज़ाइनिंग होनी चाहिए। वो फर्स्ट, लहंगे के जो चौड़े बॉर्डर वाले लहंगे होते हैं जिसमें नीचे से बहुत चौड़ा सा बॉर्डर होता है, उस तरीके के लहंगे को आपको पूरी तरीके से अवॉइड करना है, वो बिल्कुल मत लीजिए। वो भी आपको टू पार्ट्स में डिवाइड करेगा, लाइक वैसे ही आपका एक ऐसा हम एल्यूजन्स क्रिएट कर रहे हैं ताकि आपकी हाइट एक ही फ्रेम पे दिखाई दे, और ऐसे में अगर आप उसे पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे तो आपकी हाइट और कम दिखेगी एक्चुअल हाइट से भी। तो ऐसे में ज़रूरी है कि कुछ लहंगे जो होते हैं जिनकी नीचे का जो बॉर्डर होता है वो बहुत चौड़ा होता है, ऐसे चौड़े बॉर्डर वाले आपको पूरी तरीके से अवॉइड करने हैं। नंबर सेकंड, जिसका बेल्ट बहुत चौड़ा होता है वो वाला बेल्ट वाला लहंगा भी आपको अवॉइड करना है। बहुत बड़े बड़े प्रिंट्स या बहुत बड़ी बड़ी एम्ब्रॉयडरी जिसमें बनी हुई होती है, ऐसे लहंगे भी आपको नहीं लेना है। आपकी हाइट थोड़ी सी कम है और ऐसे में इस तरीके के जो एम्ब्रॉयडरी या प्रिंट्स होते हैं उससे आपका लुक जो है पूरा उस पर ही जाता है और आपकी एक्चुअल हाइट दब जाती है। तो ऐसे भी प्रिंट वाले जो लहंगे हैं जिसमें बड़े बड़े हाथी घोड़े या फिर राजा रजवाड़े इस तरीके के प्रिंट्स बने होते हैं, या कुछ बड़े बड़े पिकॉक्स या पैरेट वाले जो प्रिंट्स होते हैं जिसमें बड़े बड़े प्रिंट्स होते हैं, उस तरीके की एम्ब्रॉयडरी या प्रिंट वाले जो लहंगे होते हैं उनको आपको अवॉइड करना है। अब अगर आपको ये सब नहीं लेना है तो आपको लेना क्या है? आपको लेना है बेल्ट जिसका बिल्कुल पतला बेल्ट हो और उस या तो सेम कलर में हो और सेम कलर के होने के बाद भी वो जो बेल्ट है बिल्कुल पतला होना चाहिए। बॉर्डर जो नीचे से बॉर्डर बनी हुई होती है वो बॉर्डर बिल्कुल पतली हो या फिर सेम कलर में हो और बहुत कम हो, ऐसी बॉर्डर वाले लहंगे चूज़ कीजिए। प्रिंट्स की अगर प्रिंट्स एंड एम्ब्रॉयडरी की अगर मैं बात करूँ तो बहुत छोटे छोटे और स्मॉल प्रिंट्स में भी बहुत प्यारे प्यारे लहंगे अवेलेबल हैं। ऐसे लहंगे को आपको सिलेक्ट करना है, ऐसे लहंगे को आप ढूंढिए, ऐसे लहंगे आप खरीदिए या चूज़ कीजिए अपने लिए। भले ही वो प्रिंट किसी दूसरे कलर में हो, अगर आप चाहते हैं कि आपका लहंगा पूरा एक एक लेबल पे दिख रहा है, एक ही कलर में पूरा ऊपर से नीचे तक दिख रहा है, तो वहाँ पे अगर दूसरा कलर आप चाहते हैं या दो कलर का लहंगा चाहते हैं तो उन प्रिंट्स के साथ आप ये एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। उन प्रिंट्स को आप थोड़ा हटके कलर या डिफरेंट कलर में छोटे छोटे जो प्रिंट होंगे उनको आप ले सकते हैं, वो एक अलग ही लुक प्रोवाइड करेगा आपके लहंगे में। तो इस तरीके के प्रिंट्स के साथ आप एक्सपेरिमेंट करके ज़रूर उसे ले सकते हैं या अपने लहंगे पे ऐसी एम्ब्रॉयडरी करवा सकते हैं। नाउ नेक्स्ट पॉइंट ये है कि पैनल लहंगे जो होते हैं या फिर हम कलीदार जिसे लहंगा कहते हैं, इस तरीके के लहंगे आपको अपने लिए चूज़ करना चाहिए। यही लहंगे आपके लिए बेस्ट होंगे। ये आपकी हाइट को डेफिनेटली इंक्रीज़ करने में हेल्प करते हैं। तो इस तरीके के जो कलीदार लहंगे होते हैं, उन लहंगों को चूज़ कीजिए विथ आ ये सारे पॉइंट को ध्यान में रखते हुए। जितने भी पॉइंट मैं बताती जा रही हूँ, ये सारे पॉइंट्स आपके हर चीज़ पे प्लस होते जाएँगे और उन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आपको अपने लहंगे को सिलेक्ट करना है। तो कलीदार लहंगा आपके लिए बेस्ट होगा, कलीदार लहंगा लीजिए और उसमें छोटी छोटी एम्ब्रॉयडरी होना ज़रूरी है। ये सारी चीज़ों को आपको ध्यान में रख तो भी आपके लहंगे में एम्ब्रॉयडरी हुई होती है, वो वर्टिकल लाइन में होनी चाहिए। वर्टिकल यानी कि खड़ी लाइनों में अगर उस एम्ब्रॉयडरी को किया जाता है या वो प्रिंट जो है वो एम्ब्रॉयडरी वर्टिकल है तो एक बहुत ही बहुत हेल्प करती है ये चीज़ आपके पर्सनालिटी को या फिर आपकी हाइट को इंक्रीज़ दिखाने में। एक ऐसा इल्यूजन्स क्रिएट होता है जब भी सामने वाला आपको देखेगा या किसी की भी नज़रें जब एक फ्रेम में आप दिखाई देते हैं तो डेफिनेटली आपकी जो हाइट है वो इंक्रीज़ ही दिखेगी। तो ये चीज़ को आपको ध्यान में रखना है कि जो भी उसमें वर्क है या जो भी एम्ब्रॉयडरी है या जो भी काम उसमें किया गया है वो वर्टिकल हो, यानी कि ऊपर से नीचे तक जाता हो। ऐसे जिगजैग वाले पैटर्न होते हैं, कुछ बड़े बड़े फ्लावर्स वाले पैटर्न होते हैं, वो भी आपको अवॉइड करना है। आपको जो खड़ी लाइन में इस तरीके की डिज़ाइनिंग होती है, वही डिज़ाइन को आपको सिलेक्ट करना है। नेक्स्ट पॉइंट पे हम बात करेंगे लहंगे के फैब्रिक की। लहंगे का फैब्रिक भी बहुत इम्पॉर्टेंट होता है आपके लहंगे के सिलेक्शन में। तो ऐसे फैब्रिक को आप चूज़ कीजिए जो कि आपकी बॉडी से सटा हुआ हो। एकदम फैले फैले जो फैब्रिक होते हैं, जो अपनी अलग ही दुनिया बना रहे होते हैं, एकदम घेरा बहुत ज़्यादा होता है, उनमें बहुत ज़्यादा can can use किया जाता है। इस तरीके के लहंगे को भी आपको अवॉइड करना है जो कि आपकी आपसे बहुत दूर दूर फैला फैला रहता है। इस तरीके के लहंगे को आपको अवॉइड करना है। आपको चूज़ करना है ऐसा फैब्रिक जो कि थोड़ा सा सटा हुआ स्लिम दिखाए आपको। जितना स्लिम आप दिखेंगे उतने भी, उतने ही आप टॉलेस्ट दिखेंगे, लंबे दिखेंगे। तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी कि आपका जो फैब्रिक है, जैसे कि कुछ ऐसे नेट फैब्रिक होते हैं, कुछ सिल्क फैब्रिक होते हैं जो कि बहुत घेरा बनाते हैं। एंड इसकी बजाय कुछ ऐसे फैब्रिक जैसे कि शिफॉन या जॉर्जेट के फैब्रिक या कुछ कॉटन फैब्रिक या कुछ और भी ऐसे फैब्रिक होते हैं, कुछ नेट के जो बहुत ही सॉफ्ट फैब्रिक होते हैं, वो काफ़ी सटे सटे होते हैं आपकी बॉडी से। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है, बहुत फैलाव वाले या बहुत जिसमें can can use किया गया है, इस तरीके के लहंगे को भी आपको अवॉइड करना है। और आपको थोड़ा सा जो स्किन से या आपकी बॉडी से थोड़ा सा हगिंग वाले हों, उस तरीके के पैटर्न को आपको चूज़ करना है, उस तरीके के फैब्रिक को आपको चूज़ करना है अपने लिए। सारी चीज़ें हमने इसमें कवर कर ली हैं। अब हम बात करेंगे आपके दुपट्टे की। तो जैसे कि हमने पहले भी इसमें बात कर ली कि मोनोक्रोम पैटर्न में आपको लेना है, एक ही कलर में आपको दुपट्टा, ब्लाउज एंड लहंगे की स्कर्ट लेनी है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि थोड़ा सा दूसरा कलर भी उसमें हो तो दुपट्टे की जो बॉर्डर है उसमें पतली बॉर्डर में आप दूसरा कलर ले सकते हैं एंड लहंगे के जो बीच में आपने प्रिंट्स या फिर कुछ एम्ब्रॉयडरी है वो आप दूसरे कलर में ले लीजिए। बाकी पूरा लहंगा आपका एक ही कलर में होना चाहिए। दुपट्टे के साथ आपको जब आप ड्रेपिंग करते हैं तो इस तरीके से पीछे से शॉल वाला जो पैटर्न है उस तरीके का आपको दुपट्टा नहीं लेना है। इससे भी आपकी हाइट जो है दबी सी लगेगी, एकदम ऐसा लगेगा जैसे पूरे आवरण ने आपको ढक लिया है। उसकी बजाय अगर आप क्रॉस वाला जो पैटर्न होता है, दुपट्टे की ड्रेपिंग होती है जिसे सामने से लाके क्रॉस किया जाता है, वो सबसे बेस्ट होगा क्योंकि आपकी हाइट थोड़ा सी कम है तो ये भी आपकी हाइट को इंक्रीज़ करने में काफ़ी हेल्प करेगा। तो यहाँ पे आपको जो दुपट्टे की ड्रेपिंग होगी वो सामने से लेकर पीछे होगी एंड अगर आप पीछे से फिर से एक लेना चाहते हैं तो आप एक और दुपट्टा पीछे से ले सकते हैं। सो, अगर आप लेना चाहते हैं एक से दो दुपट्टे, यानी कि बहुत ट्रेंड में है, एक से दो नहीं तीन दुपट्टे भी ब्राइड के लिए बहुत ज़्यादा ट्रेंड में चल रहे हैं, तो ऐसे आप पीछे से भी आप अलग से एक दुपट्टा ले सकते हैं, बट आपको सामने से भी एक क्रॉस करते हुए एक दुपट्टा ज़रूर लेना चाहिए अपने लिए। या फिर आप साइड से जो नीचे तक एक पैटर्न आता है उस पैटर्न में आपको दुपट्टे को ज़रूर ड्रैप करना चाहिए, ये भी आपकी हाइट को इंक्रीज़ करने में काफ़ी हेल्प करेगा। सो गाइस, ये थी कुछ tips and styling ideas for bride, या फिर अगर आप किसी शादी को अटेंड करने वाले हैं और आपको लहंगे का सिलेक्शन करना है, ख़रीदना है, या फिर आप खुद ब्राइड हैं और आपको लहंगा खुद के लिए चूज़ करना है, तो इन टिप्स को फॉलो ज़रूर कीजिए। इन टिप्स को छोटे छोटे टिप्स हैं, इन्हें फॉलो करेंगे आप डेफिनेटली अगर आपकी हाइट कम है तो वो थोड़ी सी इंक्रीज़ होगी और आप पहले की जो आपकी एक्चुअल हाइट है वो बिल्कुल नहीं दबेगी, आप उस हाइट से थोड़े से लंबे देखेंगे। इन सारे टिप्स को आपको ज़रूर फॉलो करना चाहिए और इस वीडियो में मैंने लगभग सारी चीज़ों को कवर कर दिया है। I hope आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा और इस वीडियो से आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। अपकमिंग जितने भी वीडियो हैं वो लेटेस्ट शादी, जो अपकमिंग शादियां होने वाली हैं, शादी से रिलेटेड ही हैं, तो वीडियो कंटिन्यू ज़रूर देखिएगा, आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। एंड वीडियो अगर पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स या फिर फैमिली जिनकी भी शादी है उनके साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। एंड आप मुझे फॉलो कर सकते हैं मेरे फेसबुक पेज एंड इंस्टाग्राम पे, मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Sheetu P T L. So guys, अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक बार और कहूँगी ज़रूर लाइक कीजिएगा। Bye bye.